Hello and welcome everyone to the online learning platform of Selection Mentor. हम लोगों के जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो क्वेश्चन सीरीज चल रही है, लोग उसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए नए प्रश्नों की तरफ आज हम लोग चलेंगे। तो आप सभी लोग जो selection mentor का टेलीग्राम चैनल है उससे आपको डेली अपडेट आएगा कि कब किस चीज़ की या आपकी जो भी क्वेरी है वो सभी चीज़ें आप लोग अपने फैकल्टी से डायरेक्ट पूछ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों का जो सोशल नेटवर्किंग इंस्टा और फेसबुक, वहाँ पर भी आपको इसके अपडेट्स मिलते रहेंगे, तो आप लोग उनको भी सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। तो देरी न करते हुए आज हम लोग चलते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। और हमारा पहला प्रश्न है, हु डिस्कवर्ड ब्लड ग्रुप, यानी कि रक्त समूह की खोज किसने की थी। तो ब्लड ग्रुप जो होते हैं यानी कि रक्त समूह, जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं, ठीक है, कि हम लोगों का रक्त समूह अलग-अलग होता है, ठीक है, विभिन्न प्रकार के रक्त समूह होते हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें कि ए पॉजिटिव और ए निगेटिव, ठीक है, बी पॉजिटिव और B negative, A B positive और A B negative, O positive और ओ निगेटिव, ठीक है। तो ये सभी आपके क्या है, रक्त समूह हैं, ठीक है। तो यहां पर देखा जाए तो जो रक्त समूह है इनकी डिस्कवरी यानी कि इनकी खोज किसने की थी, और ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ क्या होता है कि ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जाता है कि हु क्लासिफाइज द ब्लड या ब्लड ग्रुप, यानी कि रक्त समूह का वर्गीकरण किसने किया था, ये भी प्रश्न आपका पूछा जाता है। तो यहां पर देखा जाए तो जो ऑप्शंस है आपके लैंडस्टीनर, जेनर, वीनर और स्प्रिंगडेल। तो यहां पर देखा जाए तो जो एडवर्ड जेनर हैं, एडवर्ड जेनर ने तो टीके की खोज की थी। ये पहले जो क्वेश्चंस हैं उनमें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि सबसे पहला वैक्सीन को डिस्कवर किसने किया था या चेचक के टीके की खोज किसने की थी, तो वहां पर नाम आता है एडवर्ड जेनर का, ठीक है। तो ये ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, अल, बाहर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखा जाए तो जो कार्ल लैंड स्टीनर हैं, कार्ल लैंड स्टीनर और वीनर, ये दोनों ही अफ्रीकन बंदरों की एक प्रजाति है जिसको कि हम लोग कहते हैं रीसस, ठीक है। कौन सा, रीसस मंकीज जो हैं, रीसस बंदर जो हैं, तो रीसस मंकीज पर ये काम कर रहे थे और उनमें इन्होंने ब्लड को या ब्लड ग्रुप को यानी कि रक्त समूह को डिस्कवर किया था। तो यहाँ पर नाम आता है किसका, कार्ल लैंडस्टीनर का। जबकि वीनर का नाम फेमस हुआ था किस चीज के लिए, आर एच फैक्टर यानी कि रीसस तत्व, के लिए, ठीक है, आर एच फैक्टर के लिए जो आपका फेमस हुआ था नाम, वो किसका हुआ था? वीनर का हुआ था। तो हमारे रक्त समूह में ये जो पॉजिटिव और निगेटिव का साइन आता है, तो जिन लोगों में आर एच फैक्टर प्रेजेंट होता है उनका ब्लड ग्रुप हमेशा पॉजिटिव होता है और जिन लोगों में एब्सेंट होता है उनका ब्लड ग्रुप हमेशा क्या होता है? निगेटिव होता है। तो ये आपके क्या है? आर एच फैक्टर यानी कि रीसस फैक्टर, मतलब रीसस तत्व की खोज की थी किसने? वीनर ने। जबकि ब्लड का क्लासिफिकेशन यानी कि रक्त का वर्गीकरण या रक्त समूह की खोज की थी कार्ल लैंडस्टीनर ने। तो राइट आंसर इस प्रश्न का क्या है? A option is the correct answer. अगले प्रश्न में देखें तो the height of the geostationary satellite from the earth surface, यानी कि भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? यानी कि भूस्थिर उपग्रह यानी कि जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होते हैं उनकी अगर हम बात करें तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट को हम लोगों का जो लॉन्च व्हीकल है यानी कि जिस रॉकेट से हम लोग इसको प्लेस करते हैं वो हमारा क्या है? जी एस एल वी कहलाता है। यानी कि जी एस एल वी यानी कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जो है आपका जी एस एल वी से भूस्थिर उपग्रहों को प्रक्षेपित किया जाता है। और इसकी ऊंचाई पृथ्वी की सतह से कितनी है? जैसे ये पृथ्वी की सतह से है, पृथ्वी की सतह है तो कितनी ऊंचाई पर भूस्थिर उपग्रह को हम लोग क्या करते हैं? प्रक्षेपित करते हैं। यानी कि भूस्थिर उपग्रह का जो कक्षा है वो कितनी ऊंचाई पर होगी? ऑप्शन है 5000 किलोमीटर, 42000 किलोमीटर, 36000 किलोमीटर या 62000 किलोमीटर। तो जो भूस्थिर उपग्रह हैं इनकी अगर हम लोग बात करें तो भूस्थिर उपग्रहों को पृथ्वी की सतह से 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर प्रक्षेपित किया जाता है यानी कि प्रोजेक्ट किया जाता है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? सी होगा, क्योंकि भूस्थिर उपग्रह जो है ये पृथ्वी की सतह से 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर इनकी कक्षा होती है जिसमें ये मूव करते हैं यानी कि गति करते हैं। ठीक है, the rotation period of the geostationary satellite is, यानी कि भूस्थिर उपग्रहों का आवर्त काल कितना होता है? आवर्त काल क्या होता है? यानी कि कितने समय में ये क्या करते हैं कि ये पृथ्वी का चक्कर लगा लेते हैं। ठीक है, अब पहली चीज तो अगर देखा जाए तो जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है इनकी घूर्णन गति पृथ्वी के घूर्णन गति के बराबर ही होती है। और खास तौर पर जो भी हम लोग नेविगेशन सैटेलाइट नेविगेशन सैटेलाइट यानी कि चीजों का पता लगाने के लिए जैसे हम लोग यूज करते हैं गूगल मैप, गूगल अर्थ, तो ये गूगल मैप जो हम लोग यूज करते हैं या जो गूगल अर्थ यूज करते हैं ये सभी आपके किसकी वजह से प्रोजेक्टाइल होते हैं, किसकी वजह से फंक्शन करते हैं? जियो स्टेशनरी सैटेलाइट यानी कि भू स्थिर उपग्रहों की वजह से। और इनका जो आवर्त काल है यानी कि जो रोटेशन पीरियड है वो पृथ्वी के घूर्णन गति के बराबर होता है। और हम लोग जानते हैं कि पृथ्वी अपने एक्सिस पर यानी कि धरती जो है ये अपने एक्सिस पर यानी कि अक्ष पर ये मूव करती है और इसका जो रोटेशन पीरियड यानी कि पृथ्वी का जो आवर्त काल है या घूर्णन काल है ये कितना होता है, 24 आवर्स होता है, यानी कि 24 घंटा होता है। और भूस्थिर उपग्रह जो है ये वही पोजीशन मेंटेन करते हैं और इनका भी आवर्तकाल पृथ्वी के आवर्तकाल के बराबर होता है, यानी कि 24 आवर्स ही होता है। ठीक है, यानी कि 24 घंटे ही इसका आवर्तकाल होता है। ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है सभी को? आइए मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The Hansen's disease of building is known as, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप में से कई लोग क्या होंगे इसको पढ़ करके कंफ्यूज होंगे कि आखिर ये जो हैंसन्स डिसीज है यानी कि जो कुष्ठ रोग है ये बिल्डिंग्स में कैसे होने लगा है। ऐसे तो कुष्ठ रोग बस खाली हम लोगों ने सुना है कि मनुष्यों में होता है या जीवों जंतुओं में होता है। ठीक है, तो हैंसन्स डिसीज, अब देखिए कुष्ठ रोग में क्या होता है बेटा, आप सभी लोगों ने देखा है कि कुष्ठ रोग में हमारी त्वचा पर सफेद चकत्ते पड़ने लगते हैं और धीरे-धीरे फिर ये गलना शुरू हो जाती है। लेकिन यहाँ बिल्डिंग्स कब गलती हैं? तो हम लोगों ने तो बिल्डिंग बना लिया, बिल्डिंग को देख रहे हैं बचपन से आज तक वैसे का वैसा है। ठीक है, तो बिल्डिंग्स को कल से कुष्ठ रोग होगा, क्या कोई वायरस इनको अफेक्ट करेगा? ठीक है, क्या कोई बैक्टीरिया अफेक्ट करेगा या कोई और चीज अफेक्ट करेगी? तो अगर बिल्डिंग की बात कर रहे हैं और बिल्डिंग जो है ये हमारा क्या है, देखा जाए तो अजैविक घटक है। अजैविक घटक यानी कि जिसमें कि हम लोग जीवन नहीं होता है। ठीक है, प्रकृति का हमारा क्या है, अजैविक घटक है और वो भी मैन मेड या ह्यूमन मेड यानी कि मानव निर्मित घटक है। तो यहाँ पर बिल्डिंग्स को क्षति कैसे पहुंचेगी? अर्थक्वेक की वजह से भूकंप आएगा, एसिड रेन की वजह से अम्ल वर्षा के कारण, मॉइस्चर नमी के कारण, या डेड सीमेंट यानी कि मृत सीमेंट के इस्तेमाल के कारण, यानी कि अगर डेड सीमेंट हम लोग यूज करेंगे तो डेड सीमेंट की वजह से क्या होगा कि बिल्डिंग्स कभी भी स्टेबल नहीं रहेंगी, उनमें क्या होगा, प्रॉब्लम होगी, यानी कि ईंटा जो ब्रिक है वो अच्छे से उसमें जुड़ेगा ही नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो बिल्डिंग्स को क्षति किसकी वजह से होते हैं, यानी कि कुष्ठ रोग किसके कारण होता है, तो इसका राइट आंसर होगा बेटा एसिड रेन यानी कि अम्ल वर्षा होगा। क्यों? क्योंकि अम्ल वर्षा की अगर हम लोग बात करें तो अम्ल वर्षा में दो अम्ल होते हैं, एक तो होता है हमारा सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि H2SO4 और दूसरा होता है हमारा नाइट्रिक एसिड यानी कि HNO3। ठीक है, ये दो अम्ल होते हैं अम्ल वर्षा के मुख्य घटक होते हैं यानी कि मेन कंपोनेंट होते हैं। अब यहीं पर हम लोग अगर देखें तो जो एसिड रेन होती है अम्ल वर्षा के, ये हमारे क्या है, मुख्य घटक होते हैं। और आप लोग देखिए अगर बिल्डिंग्स को हम लोग पेंट भी करते हैं ताकि वो सुंदर दिखें, अंदर भी पेंट होगा, बाहर भी पेंट होगा, लेकिन कुछ दिन के बाद आप देखेंगे या कुछ सालों के बाद देखेंगे कि बाहर का पेंट फेड हो जाता है लेकिन अंदर का पेंट वैसे का वैसा रहता है। तो ये जो फेडिंग है ये भी किसके कारण होता है? एसिड रेन के कारण होता है, ना कि सनलाइट के कारण। ठीक है, एसिड रेन यानी कि अम्ल वर्षा के कारण ही क्या होता है, पेंट भी फेड होता है, उसका कलर भी फेड होता है। और अगर कोई बिल्डिंग बहुत ही ज्यादा हाईली पॉल्यूटेड एरिया में है, यानी कि बहुत ही ज्यादा प्रदूषित इलाके में, वहां पर एसिड रेन बहुत ज्यादा होती है, तो उसके कारण से क्या होगा, उसके कारण से धीरे धीरे बिल्डिंग्स के कंपोनेंट गलना शुरू हो जाएंगे और बिल्डिंग कमजोर हो जाएगी। और इसी को कहा जाता है कि भवन का कुष्ठ रोग, यानी कि बिल्डिंग का कुष्ठ रोग, यानी कि हैंसेंस डिसीज ऑफ बिल्डिंग। ठीक है, और ये किसके कारण होता है? तो एसिड रेन ए आपका आपका राइट आंसर होगा यहाँ। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the main component of acid rain. देखिए अभी हम लोगों ने अम्ल वर्षा के घटकों की बात की, ठीक है, तो यहाँ पर अम्ल वर्षा का मुख्य घटक क्या है? यहाँ पर ऑप्शन आपके दिए हुए एच टू एस ओ फोर यानी कि sulphuric acid, H C L hydrochloric acid, C seven H six O two ये है बेंजोइक एसिड, और C six H eight O seven और ये है आपका सिट्रिक एसिड। ठीक है, तो सिट्रिक एसिड जितने भी हमारे खट्टे रसदार फल होते हैं, ठीक है, खट्टे लेकिन रसदार फल होते हैं, ठीक है, रसदार फलों में विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है, हम सभी लोग जानते हैं कि तो खट्टे रसदार फलों में कौन सा एसिड होता है, तो सिट्रिक एसिड। ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, सिट्रिक एसिड के नाम से हम लोग जानते हैं, साइट्रिक एसिड कहते हैं हम लोग। अब यही जो आपका बेंजोइक एसिड है, तो ये जो बेंजोइक एसिड है ये घास की पत्तियों में पाया जाता है। ठीक है, बेंजोइक एसिड आपका किसमें पाया जाता है, घास की पत्तियों में पाया जाता है और फूड प्रिजर्वेशन में इसका इस्तेमाल करते हैं। HCl को हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि गंधक का अम्ल भी कहा जाता है। ठीक है, अब वहीं पर जो आपका सल्फ्यूरिक एसिड है, ठीक है, गंधक का अम्ल नहीं, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, यानी कि ये आपका क्या कहता है कि स्टमक एसिड के नाम से जाना जाता है, और गंधक का अम्ल जो है ये सल्फ्यूरिक एसिड कहलाता है। ठीक है, और सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड ये दो अम्ल होते हैं जो कि हमारे अम्ल वर्षा में उपस्थित होते हैं, इसलिए जो राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा वो होगा A option is the correct answer. ठीक है, क्लियर। मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और हमारा अगला प्रश्न कह रहा है the maximum density of water is at which temperature, यानी कि पानी का जो सर्वाधिक घनत्व है, डेंसिटी है, वो किस तापमान पर होती है? जीरो डिग्री सेल्सियस पर, टेन डिग्री सेल्सियस पर, फोर डिग्री सेल्सियस पर या थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस पर। तो हम लोग जानते हैं कि शून्य डिग्री पर क्या होता है, पानी जो है जम जाता है।
यानी कि वाटर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा हमारा, जल जो है ये हमारा प्रतिवर्तित हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है किसमें, आइस में, यानी कि बर्फ में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब वहीं हम लोग देखें कि शून्य पर क्या होता है कि ये कन्वर्ट हो जाता है बर्फ में, लेकिन इसमें क्या है कि यहाँ पर घनत्व जो है ये आपका सर्वाधिक नहीं होगा, ठीक है। ठंडी के सीजन में आप लोग देखते हैं कि अक्सर कई सारे जीव ऐसे हैं जो कि शीत निद्रा में चले जाते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं हाइबरनेशन पीरियड, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें खासतौर पर भालुओं की, यानी कि बियर्स की, ठीक है, चाहे वो ग्रिजली बियर्स हो चाहे वो पोलर बियर्स हो, तो ये सभी शीत निद्रा में चले जाते हैं। और शीत निद्रा में हाइबरनेशन पीरियड में ये जब जाते हैं तो अक्सर वहां पर देखिए तो अक्सर होता क्या है, ये ठंडे क्षेत्रों में होता है, क्योंकि वहां पर बर्फ की चादर यानी कि चारों तरफ बर्फ जम जाती है, टेम्परेचर बहुत डाउन हो जाता है। लेकिन वहीं नदियों और झीलों में अगर देखें तो नदियों और झीलों में क्या होता है कि जैसे सपोज that ये कोई झील है और इसकी ऊपर की परत क्या हो गई है, यहाँ पर ये जम गई है, यानी कि बर्फ से जम गई है। यहाँ पर तो टेम्परेचर कितना है, शून्य या शून्य से नीचे है, लेकिन नीचे पानी फ्लोट होता रहता है। और जितने भी हमारे एक्वेटिक एनिमल्स हैं यानी कि जलीय जीव हैं, जैसे कि मछलियों की बात करें, ठीक है, और खासतौर पर अगर मगरमच्छों को आप लोगों ने देखा हो तो मगरमच्छ क्या करते हैं, अपने नॉस्ट्रिल्स को यानी कि नथुनों को बाहर निकाल लेते हैं और ऐसे ही बर्फ में जम जाते हैं और पूरी बॉडी इनकी पानी के अंदर ही रहती है, ठीक है। और नहीं देखा है तो देखिएगा, ठीक है। तो यहां से ये सांस लेते रहते हैं और जीवित रहते हैं। अब यहां पर देखा जाए तो जो पृथ्वी पानी का नीचे का जो टेम्परेचर है वो आपका जीरो डिग्री नहीं पहुंचता है, वो कितना होता है, वो चार डिग्री रहता है। और चार डिग्री पर जल का घनत्व तो सर्वाधिक होता है और यही कारण है कि बर्फ से जमी हुई झील या नदी में भी जीव जीवित रहते हैं, क्योंकि ऊपर की परत आपकी क्या हुई है, जमी है, लेकिन नीचे की परत यानी कि पूरा पानी जमा नहीं है, ठीक है। तो चार डिग्री पर क्या होता है, पृथ्वी जो आपका जल का घनत्व है वो सर्वाधिक होता है। तो राइट आंसर होगा आपका सी। अगला प्रश्न है हमारा, brass alloy is made up of, यानी कि जो पीतल जो कि मिश्र धातु है ये किस चीज की बनी होती है। ऑप्शंस हैं आपके कॉपर एंड जिंक यानी कि तांबा और जिंक का, ठीक है, आयरन और टंगस्टन, डब्ल्यू जो सिंबल होता है ये टंगस्टन का होता है और एफ क्या है, आयरन, एयू गोल्ड और सिल्वर का, या लिथियम और कार्बन का। तो एक चीज याद रखिएगा कि कभी भी पीतल की बात आए तो आप लोग ध्यान दीजिएगा किस शब्द का, ठीक है, पीतल की बात हो रही है, ठीक है, पीतल की अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आप लोग ध्यान रखिएगा किसका, तो एक शब्द ध्यान रखिएगा कि आप लोग अपने फादर को शुद्ध हिंदी में अगर देखा जाए तो क्या कहा जाता है, तो शुद्ध हिंदी में कहा, कहते हैं हम लोग बेटा पिताजी, ठीक है, तो पी क्या हो गया? पी हो गया पीतल, और ता क्या हो गया? तांबा। तांबा यानी कि आपका क्या हो गया? तांबा की अगर हम लोग बात करें यानी कि कॉपर हो गया, और जी हो गया यानी कि जिंक हो गया। ठीक है, तो कभी भी पीतल की बात हो तो पीतल जो है ये आपका क्या है? पीतल जो है ये आपका पिताजी यानी कि कॉपर और जिंक का मिक्सचर होता है, यानी कि एलॉय होता है, यानी कि मिश्र धातु होता है। इसलिए राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए। मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। For the vulcanization of rubber which is used, यानी कि रबर के वल्कनीकरण के लिए किसका उपयोग किया जाता है? ऑप्शंस हैं आपके सल्फर, कार्बन, नाइट्रोजन, क्लोरीन। तो रबर का वल्कनीकरण करने के लिए ताकि वो हार्ड हो सके और उससे हम लोग टायर्स बना सकें, ठीक है, वॉशर्स बना सके, इन सब के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो जो हमारा क्या है, रबर है, तो रबर के वल्कनीकरण के लिए अगर हम लोग बात करें तो रबर के वल्कनाइजेशन के लिए हम लोग यूज करते हैं गंधक का, यानी कि सल्फर का उपयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, यानी कि सल्फर। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, what is the difference between nitrogenous base in DNA and RNA, यानी कि डीएनए और आरएनए में कौन से नाइट्रोजन क्षारक का अंतर पाया जाता है? तो हम लोग जानते हैं कि डीएनए जो है ये डबल हेलिकल मॉडल होता है, यानी कि द्विचक्रीय मॉडल होता है, जिसको जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक ने दिया था, जबकि जो आरएनए होता है वो सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। ठीक है, तो ये आपका डीएनए है और ये आपका क्या है, आरएनए। और डीएनए और आरएनए के बीच में अगर देखा जाए तो दोनों को ही बनाने के लिए नाइट्रोजनस बेस चाहिए होता है, यानी कि नाइट्रोजन क्षारक चाहिए होते हैं। और इस आधार पर देखें तो डीएनए में पाया जाता है क्या, एडेनिन, थाइमीन, ग्वानिन और साइटोसिन। ठीक है, adenine, guanine, adenine, thymine, guanine और साइटोसिन, ये चार नाइट्रोजन क्षारक किसमें होते हैं, डीएनए में होते हैं। आरएनए की अगर हम लोग बात करें तो आरएनए में क्या पाया जाता है, तो आरएनए में बेटा प्रेजेंट होता है, एक तो एडेनिन प्रेजेंट होता है, दूसरा ग्वानिन प्रेजेंट होता है, तीसरा साइटोसिन प्रेजेंट होता है और चौथा यूरेसिल उपस्थित होता है। डीएनए में क्या उपस्थित होता है, थाइमीन, जबकि आरएनए में क्या प्रेजेंट होता है, यूरेसिल। और यही अंतर होता है डीएनए और आरएनए के बीच में। तो यहां पर जो राइट आंसर है कि यूरेसिल किसमें उपस्थित होता है, तो यूरेसिल उपस्थित होता है आरएनए में, जबकि थाइमीन उपस्थित होता है डीएनए में। ठीक है, डीएनए में यूरेसिल नहीं होता और आरएनए में थाइमीन नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न है हाइपोक्सिया इज कॉल्ड, हाइपोक्सिया किसको कहते हैं? Deficiency of oxygen in blood यानी कि रक्त में ऑक्सीजन की कमी, deficiency of CO2 in blood यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड की रक्त में कमी, calcium deficiency of calcium in body यानी कि कैल्शियम की शरीर में कमी, या deficiency of nitrogen in body शरीर में नाइट्रोजन की कमी। तो देखिए हाइपो, हाइपोक्सिया, तो यहां पर देखिए तो ऑक्सिया यानी कि किससे संबंधित है? ऑक्सीजन से संबंधित है। और हाइपो, हाइपो मतलब क्या होता है? हाइपो मतलब होता है बेटा कमी, ठीक है, कमी को क्या कहते हैं? हाइपो। और अगर हाइपर हो जाए तो हाइपर मतलब होता है अधिकता, ठीक है। तो हाइपोक्सिया इज कॉल्ड यानी कि हाइपोक्सिया कमी किसकी? ऑक्सीजन की। तो ऑक्सीजन की कमी किसमें होगी? हमारे रक्त में होगी, जो कि हीमोग्लोबिन ले जाता है। जैसे इस समय कोविड की अगर बात की जाए तो जो कोरोना है हमारा, तो कोरोना में क्या होता है? ऑक्सीजन डिफिशियंसी हो जाती है, यानी कि शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। और इस कारण से देखें तो ये इसका राइट आंसर होगा A, deficiency of oxygen in blood, यानी कि रक्त में ऑक्सीजन की कमी को हाइपोक्सिया कहते हैं। अगला प्रश्न है हमारा which of the following is not a virus borne disease, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी जो है वायरस जनित यानी कि विषाणु जनित नहीं है। ऑप्शंस हैं आपके gonorrhoea, dengue, hepatitis B, Ebola. तो देखिए ईबोला, हेपेटाइटिस बी और डेंगू, ये तीनों हमारे क्या है? विषाणु जनित रोग है, क्योंकि डेंगू डेंगू वायरस से होता है, हेपेटाइटिस जो है ये हेपेटाइटिस वायरस से होता है, और ईबोला डिसीज जो है ईबोला वायरस के थ्रू होती है, और ये तीनों विषाणु जनित रोग है। ईबोला का नामकरण क्यों हुआ था? क्योंकि अफ्रीका में जो ईबोला नाम की नदी है उसी के किनारे या उसी में ये वायरल इन्फेक्शन पाया गया था, वहां के लोगों में सबसे पहला केस मिला था, इसीलिए इसका नाम इबोला रख दिया गया था। तो यहां पर देखा जाए तो वायरल इन्फेक्शन नहीं है, तो ये है आपका गोनोरिया, और गोनोरिया जो है ये आपका क्या है? एक जीवाणु जनित रोग है, यानी कि आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। और गोनोरिया और सिफिलिस ये दोनों ही हमारे जेनाइटल ऑर्गन यानी कि जननांगों से संबंधित बीमारी होती है। और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो इन बीमारियों को हम लोग ये भी कहते हैं कि ये मूत्र जनन क्षेत्र से संबंधित बीमारी है, यानी कि जो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम है, बहिष्करण तंत्र है, उसमें अगर देखा जाए तो उससे संबंधित बीमारी गोनोरिया है। तो ये आपका जीवाणु जनित रोग है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? ए होगा। अगला प्रश्न है हमारा Widal test is related to, Widal test किस बीमारी से संबंधित है, यानी कि कौन सी बीमारी का पता लगाने के लिए हम लोग विडाल टेस्ट करते हैं। तो पायरिया, पायरिया जो है ये हमारा प्रोटोजोन्स इन्फेक्शन है, जो कि मसूड़ों से संबंधित बीमारी है, और इसका पता लगाने के लिए हमें किसी टेस्ट को करने की जरूरत नहीं है। इसमें जो मसूड़ों के गलने का है, माउथ से बुरी स्मेल जो है, ये सभी आती हैं, तो ये आपका पायरिया कहलाता है। एड्स जो होता है ये आपका वायरल इन्फेक्शन है, विषाणु जनित रोग है, और एड्स के टेस्ट के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, तो एलिजा टेस्ट यानी कि एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे इसका पूरा नाम है, ठीक है। एलिजा टेस्ट यानी कि एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे जो है ये आपका एड्स के पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जॉइंटिस, जॉइंटिस को हम लोग कहते हैं पीलिया। तो पीलिया जो है इसमें शरीर और नाखून, आंखें ये सब पीले होने लगते हैं। और नेक्स्ट है आपका टाइफाइड। टाइफाइड जो है, टाइफाइड जो है ये आपका, ये भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जीवाणु जनित रोग है और जो जीवाणु से ये फैलता है उसको कहते हैं सैल्मोनेला टाइफी। और टाइफाइड जिसको हम लोग मियादी बुखार के नाम से जानते हैं, ठीक है, क्या कहा जाता है इसको? मियादी बुखार इसको कहा जाता है। तो मियादी बुखार यानी कि टाइफाइड का पता लगाने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो विडाल टेस्ट का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The jaundice, in jaundice which organ is affected, यानी कि पीलिया में हमारे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंतें यानी कि इंटेस्टाइन, लंग्स, फेफड़े, आईज, आंखें या त्वचा, स्किन। तो जॉइंटिस की अगर हम लोग बात करें तो जॉइंटिस में होता क्या है, हमारे शरीर में जो बिलीरुबिन नाम का एक पिगमेंट बनता है, ये क्या होता है, ये हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब होने लगता है और हमारे शरीर में जो एब्जॉर्प्शन का काम है वो कहाँ से होता है, अवशोषण की प्रक्रिया होती है आंतों से होती है यानी कि इंटेस्टाइन से। और इंटेस्टाइन ही जब डैमेज होंगी या तभी क्या होगा, ये बिलीरुबिन एब्जॉर्ब होगा। और पीलिया में कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो इंटेस्टाइन ही सबसे ज्यादा प्रभावित होती है, यानी कि हमारी आंतों को ही ये प्रभावित करता है। तो राइट ऑप्शन होगा ए। अगला प्रश्न है, in which year WHO announces India is polio free. तो पोलियो मुक्त WHO ने कब भारत को घोषित किया? 2014, 15, 16 या 17 में? तो WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी सेवेंथ ऑफ अप्रैल को, 7 अप्रैल को। और इसीलिए 7 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? 7 अप्रैल को हम लोग मनाते हैं क्या सर, क्या मनाते हैं? जल्दी से कमेंट करके बताइए। यहां पर अगर देखा जाए तो विश्व रोग दिवस मनाया जाता है सेवेंथ ऑफ अप्रैल को। और पोलियो फ्री कब घोषित किया था? तो वो घोषित किया था 2014 में। अब कब ये घोषित करता है WHO? अगर लगातार 3 साल तक किसी देश में उस बीमारी से संबंधित कोई भी एक्टिव केस यानी कि कोई भी आपका एक्टिव केस नहीं मिलता है तभी WHO किसी देश को उस बीमारी से मुक्त घोषित करता है। तो यहां पर घोषित किया था कब? 2014 में, ठीक है, क्लियर। तो इसका राइट आंसर होगा ए। अगला प्रश्न है, which one of the following disease is known as माइक्रोसिफेली, यानी कि निम्न में से किस बीमारी को माइक्रोसिफेली कहा जाता है? ईबोला, मैनिंजाइटिस, ठीक है, जीका या निपाह। तो यहां पर देखें तो माइक्रोसिफेली, सिफेली जो शब्द है, सिफेली साइंस के टर्म में अगर हम लोग देखें, सिफेली कहा जाता है किसको? सिफेली कहा जाता है ब्रेन को, यानी कि हमारे मस्तिष्क को, ठीक है, ब्रेन को कहा जाता है। और माइक्रो मतलब क्या होता है? छोटा। तो ब्रेन किस बीमारी में छोटा होता है? तो यहां पर अगर देखें तो मैनिंजाइटिस जो होती है ये मस्तिष्क से संबंधित तो बीमारी है, लेकिन इनमें मैनिंजेस प्रभावित होती है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। ईबोला वायरल इन्फेक्शन है, निपाह भी वायरल इन्फेक्शन है और जीका डिसीज भी वायरल इन्फेक्शन है, जिसको कि जीका हीमोरेजिक फीवर भी कहा जाता है। तो जो जीका डिसीज है, जीका डिसीज को ही माइक्रोसिफेली के नाम से जानते हैं। इसमें मस्तिष्क की आकृति क्या हो जाती है, जैसे हमारा हेड का पोर्शन है, किसी छोटे बच्चे में अगर देखें तो उसका हेड का पोर्शन कुछ नॉर्मली क्या होता है, ऐसे होता है, ठीक है। लेकिन माइक्रोसिफेली में क्या हो जाएगा, माइक्रोसिफेली में उसका ब्रेन क्या हो जाता है, बच्चे का मस्तिष्क क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है, छोटी आकृति का कुछ इस तरीके से हो जाता है उसकी आकृति, जिसको कि माइक्रोसिफेली कहा जाता है। तो जीका डिसीज में ऐसा होता है। तो राइट ऑप्शन आपका क्या होगा, सी होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को क्लियर होगा। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए, और ताकि नेक्स्ट वीडियो के Notification आपको मिलते रहें और आपकी तैयारी बहुत ही एडवांस होती रहे। धन्यवाद।